आडिटोरियम के बाहर सेक्डों विद्यार्थी हैं, इसलिए हम बाहर से एक सवाल लेंगे हलो सर, मेरा नाम मुहम्मद अक्मल है और मैं JNU का विद्यार्थी हूँ मेरा सवाल आपसे ये है कि दरसल मेरे दिमाग में एक अलग प्रश्ण था लेकिन इस समय मेरा सवाल ये है कि जब आप अमेरिका में थे, आपने हमेशा वहां कहा कि भारत सबसे बड़ा जीवन्त लोक्तंत्र है लेकिन अब चार सालों के बाद आपने ये कहना बंद कर दिया है, तो वो क्या चीज है जिसने आपको अब ऐसा कहने से रोग दिया है मतलब आपने ऐसा कहना क्यों बंद कर दिया है कि हम सबसे बड़े जीवन्त लोक्तंत्र हैं नई नई, मुझे लग रहा है कि आप मेरी बातों का शाब्दिक अर्थ पकड़ रहे हैं इन चार सालों के कारण नहीं, बस मैं देख रहा हूँ कि हम भी अमेरिका की तरह होते जा रहे हैं या तो हम रिपब्लिकन हैं या डेमोक्रेट मेरे पिता एक रिपब्लिकन थे मेरे दादा एक रिपब्लिकन थे, इसलिए मैं भी रिपब्लिकन हूँ ऐसा एक Republican ने कहा तो एक दूसरा व्यक्ति बोला एक Democrat ने उसे पूछा मान लो तुम्हारे पिता बेवकूफ थे और तुम्हारे दादा भी बेवकूफ थे तो तुम क्या होगे? उसने जवाब दिया मैं एक Democrat होँगा तो एमरिका दुर्भागे से पिछले कुछ दशकों में इस तरह से विभाजित रहा है लेकिन भारत में ऐसा नहीं था लेकिन अब मैं कहूँगा कि शायद पिछले दस सालों से ये इतना विकृत हो गया है हर वेक्ति किसी दल से संबंदित है ये लोकतंत्र का विनाश है सभी को चुनाओ के तीन महीने पहले इस पर विचार करना चाहिए तब आप ये देखना शुरू करें कि इन लोगोंने क्या किया क्या उन्होंने राष्ट के लिए कुछ किया क्या उन्होंने राष्ट के लिए कुछ नहीं किया क्या उनको एक और मौका दें या दूसरा मौका ना दें? ये कुछ ऐसा है जिसे आपको चोनाव से ठीक पहले देखना चाहिए. पूरे पांच साल नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है. आपको अपनी बुद्धी से इसका अंदाजा लगाना चाहिए. आज तो जानकारी उपलब ना कि अपने पिता से या दादा जो बेवकूफ थे. अपनी बुद्धी लगाकर अपनी समझ के अनुसार आपको वोट करना चाहिए. केवल तब ही वोट के अधिकार का कुछ अर्थ है. इसलिए तो गुप्त मद्दान होता है. हम पहले ही तै कर चुके हैं कि ये दक्षिन है ये वाम है. तो फिर वोटिंग का क्या अर्थ है? हम पहले ही जानते हैं. हम बस सीधे आपकी गिंती कर सकते हैं. चुनाओ की ये पूरी प्रक्रिया इस धर्ती की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक है. भारतिये चुनाओ प्रक्रिया. ये एक जबरदस्त और बहतरीन प क्या मतलब है? अगर पांच साल पहले ही हम तै करके बैठे हों कि हम किसे वोट करेंगे, फिर तो इस पूरी प्रक्रिया का कोई मतलब ही नहीं है. गुप्त मतदान फिर क्यों रखा जाए? दरसल इसके पीछे विचार ये है कि किसी को पता नहीं होना चाहिए कि आपने किसक पूने?